Hello everyone, I welcome again to all of my BEd tutorial classes Success in Teaching Field. आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि CTET का फॉर्म फिलअप कब से होगा और क्यों नहीं हो रहा है, क्या इसका रीज़न है, वो सारी चीज़ों को एक प्रूफ के आधार पर डिस्कस करेंगे। उसके अलावा हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं सेकेंड नंबर में CTET का SYLLABUS आपने देखा होगा और इसका EXAM PATTERN देखा होगा। बहुत से वीडियोज़ बनाए जा रहे हैं कि सन 2022 में CTET का SYLLABUS और उसका EXAM PATTERN बहुत डिफरेंस देखा जा सकता है। ऑफिशियली जितनी भी बातें होंगी, जो भी मैंने कंक्लूजन निकाला है, उन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। और उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और ऐड करूंगा। देखो, एग्जाम तो आपको पता है कि भाई दिसंबर में होना है, CTET सन 2022 सितंबर दिसंबर में कंडक्ट होना है, इसमें कोई दो राय नहीं है। उसके अलावा मैं बताऊं इसका SYLLABUS, EXAM PATTERN, उन सभी चीज़ों को अच्छे से समझने से पहले मैं एक चीज़ बता देता हूं आपको। देखो, ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है जो CTET एग्जाम कंडक्ट करा रहा है। इससे बाद में, इससे पहले कोई भी एग्जाम नहीं है अभी। तो मैं ये आपसे कहूंगा कि एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है, इसमें आप बहुत अच्छे से मेहनत करें और इसको जो है आप क्वालिफाइड करें और उसके बाद में जो बड़ी सी बहाली है उसमें आप अपनी जगह बनाएं। मेरी तरफ से आपके लिए बहुत सारी विशेष है। अब इसको समझते हैं भाई, CTET का जो फॉर्म फिलअप है वो कब से होगा, क्यों नहीं हो रहा है, वो सारी चीजें। देखो, मैं एक चीज बताता हूं आपको। 26 जुलाई को सबसे पहले आपने देखा होगा कि CTET का फॉर्म था, फिलअप करवा लिया जाएगा, बट 26 जुलाई निकल गया, उसमें किसी तरह का जो है नोटिफिकेशन नहीं आया। उसके बाद में आप देख सकते हैं 6 सितंबर से लेकर के 26 सितंबर तक आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाए, या क्या कहते हैं फॉर्म फिलअप करवाया जाएगा, इस तरह की बातें चल रही थी। लेकिन 6 सितंबर भी निकल गया, लेकिन अभी तक एग्जाम का जो फॉर्म फिलअप है वो नहीं आया हुआ है। देखो रीजन क्या है, मैं सबसे पहले आपको बताता हूं। यहां समझिए, सीबीएसई जो है central board of secondary education सबसे पहले जो है इसका एग्जाम कंडक्ट कराता था, लेकिन अब कौन करवा रहा है इसका एग्जाम कंडक्ट, वो है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए करवा रहा है। अब सबसे पहले इसमें समझने वाली बात है कि लास्ट टाइम में जब इसका फॉर्म फिलअप करवाने का डेट आया था तो आपको याद होगा कि पता है कब आया था, वो 16 सितंबर को आया था, ठीक है ना। अब इस बार जो है क्यों नहीं आ रहा है वो सारी चीजें मैं समझाऊंगा, लेकिन मैं सबसे पहले आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि देखो एग्जाम जो है CTET का वो दिसंबर में होगा, ये एकदम फुल फाइनल है, इससे ज्यादा नहीं जाएगा। मैं बताऊंगा रीजन क्यों। और एक चीज मैं बताता हूं, इसका जो एग्जाम फॉर्म फिलअप का जो क्या कहते हैं कि करवाने का जो डेट है, मैं एक चीज बताता हूं आपको। यहां पर जो आप देख सकते हो लास्ट ऑफ सितंबर जो है आप जो है इससे ज्यादा नहीं जाएगा, या फिर क्या कहते हैं कि फर्स्ट जो है वीक ऑफ जो है फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी क्या कहते हैं सितंबर के बाद में जो है अक्टूबर जो है उसके बाद में कभी उससे ज्यादा नहीं जाएगा। सबसे पहले मैं बता दूं लास्ट वीक ऑफ सितंबर और फिर फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर से ज्यादा नहीं जाएगा। और वो क्यों नहीं जाएगा मैं बताता हूं आपको, क्योंकि ये जो एनटीए है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है, इसके नॉर्म्स को अगर आप पढ़ेंगे तो इसके नेशनल टेस्टिंग एजेंसी में साफ-साफ लिखा हुआ है कि आप जो भी एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे तो मैक्सिमम आप उसको 3 महीना जो है जरूर देंगे उसका गैप, ताकि वो तैयारी कर सके। तो अब जो अगर आप देखेंगे ना सितंबर के लास्ट से, उसके बाद भी आपके पास में अगर दिसंबर में एग्जाम होता है तो भी आपके पास में 3 मंथ जो है प्रिपरेशन के लिए है और 3 मंथ CTET के लिए बहुत इनफ है। तो मुझे क्या लगता है कि last week of September and या फिर हो सकता है कि फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में आएगा ही आएगा।
इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है ना। अब एक चीज मैं बताता हूं आपको, देखो ये जो एग्जाम है वो क्यों नहीं आ रहा है फॉर्म फिलअप करवाने का, क्यों नहीं आ रहा है, जो सबसे बड़ा कंक्लूजन जो मैंने बहुत बड़े बड़े लोगों से बात करके जो मैंने कंक्लूजन निकाला है उसका यही रीजन है। देखो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो है बहुत सारे एग्जाम कंडक्ट कराता है, इवन के अभी के इससे पहले अगर देखोगे तो आप जानते हो कि NEET, N double E T, NEET का जो एग्जाम है वो लोग करा, उन लोगों के लिए कराया जाता है जो बच्चे मेडिकल फील्ड में जाना चाहते हैं, उनका रिजल्ट इन्होंने इशू किया था। उसके बाद में अभी के टाइम में पता है कौन सा एग्जाम चल रहा है, नेट और जेआरएफ, हायर एजुकेशन में पीएचडी के लेवल पे जो होता है वो सारे एग्जाम जो है अभी के डेट में कंडक्ट कराए जा रहे हैं। और वो कौन कंडक्ट करा रहा है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी इसको कंडक्ट करवा रही है। यही रीजन है कि इनके पास में इतना ज़्यादा मतलब के सिस्टमेटिक चीज़ें नहीं है कि ये सारी चीज़ें एकदम से प्रोवाइड करा ले, क्योंकि आपको पता है ना कि CTET का जो एग्जाम होगा किसके बेस होगा, वो कंप्यूटर बेस्ड होगा, और ये सारे जो एग्जाम्स अभी हो रहे हैं से कंप्यूटर बेस्ड हो रहे हैं। तो ये जो एग्जाम अगर हो रहा है तो आपका जो एग्जाम किस तरीके से लिया जा सकता है आप इसको समझ सकते हैं, सिस्टमेटिक वे में वो सारी चीज़ों को अरेंज कर रहे हैं। लेकिन मैंने आपको लास्ट में बता दिया है कि आपका एग्जाम जो है दिसंबर से आगे नहीं जाएगा, ये आपके लिए एकदम फुल एंड फाइनल है। एक बात तो क्लियर हो गया कि भाई हमारा जो FORM FILL UP का जो डेट आ सकता है वो मे बी के देखो भाई लास्ट टाइम में जो है ना सितंबर के 16 तक गया था, तो आज मैं जो वीडियो क्रिएट कर रहा हूं वो है 18, तो 20 या फिर 26 के बीच बीच में आपका ये फॉर्म फिलअप आके रहेगा। नहीं तो आप देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं एक तरीके से अंदाजे के अलावा भी मैं बहुत सी बातें दूसरों से कंफर्म करके मैं आपके साथ में पहुंचा रहा हूं। ये बात क्लियर हो गई कि लास्ट वीक ऑफ सितंबर तक फॉर्म आ जाएगा या फिर फर्स्ट वीक से ज़्यादा नहीं जाएगा, क्योंकि थ्री मंथ आपको देगा वो प्रिपरेशन के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल ये क्लियर हो गया। अब आते हैं हम सेकंड में। देखो भाई लाखों लोगों की वीडियोस आपने देखा होगा, वो क्या कह रहे हैं कि भाई SYLLABUS का जो है पैटर्न है वो चेंज हो गया है, SYLLABUS चेंज हो गया, एग्जाम का पैटर्न चेंज हो गया है। मैं आज आपको कंफर्म बताऊंगा कि क्या चेंज हुआ है और क्या नहीं। सबसे पहले तो आपको पता है कि लास्ट टाइम में जो एग्जाम कंडक्ट हुआ था किसने लिया था, एनटीए नहीं लिया था, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने लिया था। लेकिन इसमें क्या बदलाव था उस टाइम में किसी तरीके का नहीं था, क्योंकि मैं आपको आपको बताऊं central board of secondary education जो SYLLABUS के आधार पर आपका एग्जाम लेता था उसी आधार पर लास्ट टाइम भी हुआ था, और इस बार जो आपका SYLLABUS फॉलो किया जाएगा वही SYLLABUS फॉलो किया जाएगा जो SYLLABUS इससे पहले था। कितने भी वीडियोस लोग बना ले, मैंने देखा है बड़े बड़े जो है ना वीडियो यूट्यूबर जो है, बड़े बड़े यूट्यूबर्स है वो इसे इस पैटर्न पे बना रहे हैं वीडियो के भाई SYLLABUS चेंज हो गया, नहीं हुआ है और ना ही ये SYLLABUS चेंज होगा, मैं आपको पूरी तरीके से बता रहा हूं। अब बात आती है कि भाई तो चेंज क्या हुआ है, क्यों इस तरीके से वीडियो बना रहे हैं, कुछ तो बात है इसमें। देखो मैं बात बताता हूं आपको, है क्या उसमें मैटर। EXAM PATTERN को लेकर के उसमें बदलाव देखने के लिए मिल रहा है। Central board of secondary education यानी कि सीबीएसई जब एग्जाम के पैटर्न बनाता था, क्वेश्चन बनाता था, तो उसमें जो चीज़ें थी वो थ्योरी थ्योरेटिकल बहुत ज़्यादा होती थी, यानी कि थ्योरी से क्वेश्चन सिंपली पूछे पूछ लिया गया है कि जिन पियाजे ने कौन सा सिद्धांत दिया है, ठीक है, संज्ञानात्मक सिद्धांत दिया है, तो संज्ञानात्मक के कितने क्या कहते हैं स्तर होते हैं, कितने लेवल होते हैं, तो चार लेवल होते हैं। इस तरीके से सिंपली क्वेश्चन जरूर हुआ करते थे। तो EXAM PATTERN में आपको बदलाव देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी बड़े बड़े एग्जाम कराता है। जैसे कि आप जेईई देख सकते हैं, जेईई जो बच्चे इंजीनियरिंग फील्ड में जाना चाहते हैं उनको सबसे पहले क्या करना होता है, जेईई का एग्जाम क्लियर करना होता है। जो मेडिकल में जाना चाहते हैं नीट का एग्जाम, जो हायर एजुकेशन नेट पीएचडी करना चाहते हैं, है ना, वो कहाँ जाते हैं, क्या कहते हैं कि नेट एनजीआरएफ करना होता है। उसके अलावा CTET अब एग्जाम कंडक्ट करा रहा है। तो कहने का क्या मतलब है कि यहां पर EXAM PATTERN जरूर चेंज देखने के लिए मिलेगा। अब मैं इसको समझाता हूं कि EXAM PATTERN कैसा चेंज देखने के लिए मिलेगा। देखो एक सिंपल सा एग्जाम्पल, अब तक तो आपने जो है ना जीन पियाजे को अच्छे से पढ़ लिया होगा। जीन पियाजे ने बच्चों का जो संज्ञानात्मक विकास है उस पर दिया था थ्योरी, और इसका जो है थ्योरी कितने कितने पार्ट है, चार पार्टों में बटा हुआ है। अगर आपसे मैं ये कहूं कि भाई इसका EXAM PATTERN में क्या क्वेश्चन पूछेगा एनटीए, क्योंकि बड़े बड़े एग्जाम कराता है तो सिंपली तो क्वेश्चन पूछेगा नहीं, किस तरीके से क्वेश्चन रहेगा, इसमें मैं फुल्ली तौर पर लिख के दे सकता हूं कि आपका जो क्वेश्चन रहेगा वो एप्लीकेशन बेस्ड रहेगा, यानी कि कोई भी थ्योरी है उसका इंप्लीमेंट किस तरीके से हो रहा है। जैसे कि मैं एक सिंपली तौर पे बताऊं, जैसे कि मैंने बताया आपको कि जीन पियाजे के क्या है, संज्ञानात्मक विकास है, कितने स्टेजेस है, फोर स्टेजेस है। अब ये नहीं पूछेगा कि फोर स्टेजेस में कौन सा तीसरा कौन सा स्टेजेस है, है ना। फर्स्ट फर्स्ट स्टेज आपका कौन जो सेंसरी मोटर स्टेज हो जाता है, सेकंड आपका क्या कहते हैं कि प्री ऑपरेशनल, थर्ड हो जाता है ऑपरेशनल, और लास्ट हो जाता है फॉर्मल स्टेज। अब आपसे बच्चे ये पूछ लेगा, ये तो नहीं पूछेगा कि भाई कौन सा स्टेज कौन से लेवल पे आता है, ये नहीं पूछेगा। इंप्लीकेशन का मतलब ये होता है, इंप्लीमेंट का मतलब ये होता है कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी आपसे क्वेश्चन पूछेगा इस तरीके से कि बच्चा अगर अपनी चीजों को सामने रख करके नहीं सीख पा रहा है तो बच्चा जीन पियाजे के सिद्धांत के किस स्टेज पर है, यानी कि बच्चे के सामने कोई चीज रखा गया और रख करके उसको हटा लिया गया, यानी कि इमेजिनेशन। सपोज that कि मैंने आपको पहले भी बताया था और भी वीडियोस जो मैंने CTET के लिए प्रिपरेशन करवा रहा हूं वहां पर जो मैंने समझाया था कि बच्चे से अगर ये पूछा जाए कि अगर एक्स की वैल्यू टू टू है तो अगर वैल्यू किसी को दे करके अगर इमेजिनेशन के तौर पे समझाया जाए तो बच्चा उसका नहीं बता पाता है, तो बच्चा जो है किस लेवल पे है, यानी कि इंप्लीमेंटेशन। ये चीज इस तरीके से पूछा जाएगा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी में। और एक चीज बताता हूं मैं आपको, सीबीएसई ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे बहुत सारे मॉक टेस्ट प्रोवाइड करा दिए हैं, आप जरूर जाएं, मैं आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, वहां पे जाकर के डेली दो से चार मिनट से छह मिनट आप जरूर वहां पर जाकर के प्रैक्टिस करें। ये आपके इसी आधार पर क्वेश्चन आएंगे जिस आधार पर आपको जो है मॉक टेस्ट प्रोवाइड कराए गए। उसके अलावा मैं एक चीज बताऊंगा आपको, हायर एजुकेशन में बहुत से बदलाव देखने के लिए मिल रहे हैं और ये सारे बदलाव कौन कर रहा है, आपका हायर एजुकेशन कर रहा है, जिससे रिलेटेड मैं आपको डेली डेली मैं अप टू डेट करता रहता हूं। और उसके अलावा मैं बताऊं आपको कि हायर एजुकेशन में यानी कि एनईपी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में जितने भी बदलाव हुए हैं उनको अच्छी तरीके से आप पढ़ के जाना, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग इस बार क्वेश्चन जरूर बनाएगा। और जितने भी एग्जाम मैंने भी यहां पर बैठा हुआ हूं, जितने भी एग्जाम में उससे रिलेटेड जो है एनटीए जरूर क्वेश्चन पूछता है। इसीलिए मैं आपसे कहूंगा कि इस तरह के क्वेश्चन जरूर टच कीजिएगा, जरूर पढ़िएगा। I hope कि आपको वीडियो समझ में आया होगा। कोई क्वेरीज कोई क्वेश्चन हो तो जरूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा और वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you so much video देखने के लिए।